नमस्कार दोस्तों आज पिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर तो आज हमारी जो डिसकेशन है Study in Czech Republic क्योंकि शेंगन कंट्री है उसके बारे में हमारी डिसकेशन आएगी सब्तमबर इंटेक के लिए यहां पर भी जो मेजर दो ही इंटेक हैं वो ही January, February वाला और सब्तमबर लौठ वाला तो यह जितनी भी शेंगन कंट्रीस हैं 26 कंट्रीय उन में से सबसे ब्याइफिफल कंट्री चेक रिपवलिक हैं तो चेक रिपवलिक के सब्सक्र करेंगे पहले चैक क्रिपवलिक की को हम कब से डील करते आ सब यह करता रहे हैं जऺ Camera principles को मैं 2004 से पहले से डील करता आ रहा हूं 2004 की पहले मैं हिस्ट्री बताऊंगा 2004 में यूरोपियन कंट्रीज ने आठ कंट्रीज को जोइन करवाया था उसके अंदर Czech Republic थी वह आठ कंट्रीज कौन-कौन सी थी मैं 2004 की बात कर रहा हूं फिर चैक पब्ली के बारे में भी डिसकस करूँगा बियार तब प्रैक्टिकल पीपल मैं ऐसा नहीं हूँ कि वहां से इंफॉमेशन उठा ली उसकी सुन ली हम प्रैक्टिकल लोग हैं और प्रैक्टिकल चीजें बताते हैं जो हमारा मैं सोया हुआ हूँ चाहे कहीं पर भी बैटा हूँ तो मैं स्टेट फॉर्बर वही स्टेट्मेंट दूँगा तो अभी मैं 2004 की बात करूँगा जब इजू कंट्रीज ने आठ कंट्रीज को पर्मिशन दी थी जोइन करने के लिए उसके अंदर चेक रेपब्लिक वी था वो कौन सी आठ कंट्री थी उनके अंदर चेक रेपब्लिक है साथ में लगी हुई पॉलंड है सुलवाकिया सुलवेनिया हंगरी और इस्टन यरोप की लट्विया लथूनि जे आठ कंट्रीज को पर्मिशन मिली थी 2004 में EU के साथ जोइन करने के लिए और उसके बाद 2007 में दिसंबर महिने की बात है 2007 में तो यही आठ कंट्री ने शेंगन कंट्रीज को जोइन किया था तो चेक रेपब्लिक ने शेंगन को दिसंबर 2007 में जोइन किया था तो चेक की जो हिस्ट्री बताऊंगा चेक का वीजा लेना कितना एजी था 2004 से पहले की मैं बात बताऊंगा तो बहाँ पर ऐसे रच पड़ा हुआ रहता था कि लोग जो हमारे पंजाबी हर्याना बाले राजस्तानी हुए बहाँ पर मतलब रात को जाकर लाइनों में लग जाते थे हम बैसी के आगे उसका वीजा काफी एजी था 2004 से पहले की मैं बात कर बता रहा हूं यू से जोइन करने से पहले चाहे पॉलेंड है चाहे चेक का चेक में लोग ज़्यादा जाते थे जितनी मैंने यह कंट्री सिपलिट हुई थी रशिया से जिन्होंने इंडिपेंडेंट हुए थे तो चेक के अंदर सबसे ज़्यादा पोटेंशल था तो लोग रात को जाके अमबैसी के आगे क्यों लगा लेते थे मतलब बहीं पे कंबलों पे सो जाते थे फुटपात के उपर क्योंकि रश बढ़ कोई भी वीजा प्लेंग इसी तरीके से उस टेम चेक का वीजा लेना इतना इजी था मैंने ये काम हमने प्रेक्टिकली की हैं इन अबैसिस के आगे खड़े होके हमने सिच्वेशन देखी हुई है और तब जाकर हम यहां पर बैठे हुई हैं ऐसा नहीं है कि मैं एक वरी फ जहां जो एक अधी बरी सिंगापुर का ट्रिप लगा है जहां जो फॉरन से स्टूड़न पढ़के आ जाता है वो आगे यही कहता है कि चुरू बड़ा इजी कामक खोलो हम लोग वो लोग हैं जो अबैसिस के आगे खड़े होके एप्लीकेशन फोर्म लोगों का भरते थे किसी से 50 रुपे लेते थे किसी से 100 रुपे लेते थे किसी से 500 लेते थे हर एक अबैसिस में हमने बाई फुट जाकर दिखा हुआ है और हर एक अबैसिस के बारे में नौलज है तब जे नौलज जे बोलती है अंदर से निकलती है ऐसे नहीं है कि सिरफ बड़ी बड़ी दु वो ही पांच चार कंटी कनेड़ा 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 बट हम वो प्रैक्टिकल लोग हैं जो अमबैसिस के आगे खड़े होकर लोगों के फॉर्म भरते थे सुबा हमने भी जाना बहां से कोई पांच सुम मिलता तक नहीं ऐसा काम करके तब जाकर हम इस कुर्सी के उपर बैठे हैं यह हमारा एक्सपिरियंस बोलता है तो जे जोईन किया है जैसे अभी जो सिचुएशन है अभी बताया ना कि 2004 के बाद 2007 में जोईन किया है इसी तरीके से बड़े दिनों से मैं दोफाई डाल रहा हूं किस चीज़ की जैसे रुमानिया बुलगारिया ने एजू के साथ जोईन किया हुआ है यूरोपियन जूनियर की कंट्री है चार मैं फिर बता दूँ कोरेशिया है माल्टा है रुमानिया है और बुलगारिया इ लेकिन यूरोप की सिचुएशन खराब होने के कारण अभी कोविट है पहले वैसे एकनोमिकल प्रॉब्लम थी तब इसमें लिंगर ओन हो रहा है बट आज की डेट में भी अगर आप इन कंट्री को भी इन कैश कर लेते हैं रुमानिया बुलगारिया तो तब भी आपको ब ह large च्राइब की सिचुएव और यहीं बहु corazón ने वहां का इंकैश्मेंट किया है जिन लोगों ने बहां पर सैक्रिफाइस मींज किया होता है जिनोंने बहां पर चार क्योंकि आपको example से समझाना पड़ता है समझते नहीं है समझना तो चलो एनी हो तो ये तो मैंने history बता दी थी चेक की तो चेक के साथ हमारा बहुत पुराना रिष्टा है इसी तरीके से अभी हम Czech Republic के fact and figure के बारे में बात करेंगी जो चेक कंटी के साथ में लगे हुए border है जर करा कर जर्मीन में सैटल बहुत सारे लोग हुए है तो साथ में आस्ट्रिया बोडर लगा हुआ है एक साथ पॉलेंड है और सुल्वाक्या यह चार कंट्री चेक के साथ लगी हुए है इसी तरीके से इसकी जो करन्सी है वो चेक करोना है जिस टाइम की मैं बात कर रहा हूं दो जार चार जार साथ उस टाइम यह एक रपे डेट पे का होता था आज की डेट में अपरोक्स यह चार पे का है चेक करोना तीन रपे सम्थिंग का है सेवंटी पैसे का सम्थिंग का है आज की डेट में तो इसकी पॉपुलेशन की बात करेंगे टैन मिलियन की पॉपुल के लिए जाता है बहाँ पर आज की डेट में हजार से ज्यादा इंग्लिश टोड प्रोग्राम है आइधर वो बैचलर के हैं मास्टर के हैं जांप पीएचडी के हैं और बहाँ पर अप्रोक्स सेवन्टीज कॉलेज और यूनिवर्स्टीज हैं जो कि इंटरनेंट्शन स्टुडेंटो को असेप्ट करती हैं तो चेक में जो वीजाए स्टुडेंट का लेना कंपेर टेवड़ी अणडर कंट्री से काफी लिनियर्ट है लेकिन रच होने के कारण appointment में दिक्कत आती है चेक में भी हम केस डालते हैं लेकिन प्रफाइल देखने के बाद कि आपकी प्रफाइल कैसी है तो चेक में हमारे पास कौन-कौन सी सट्रीम से हैं कौन-कौन से bachelor और master और आपको PhD में admissions मिल जाता है PhD में admission को avoid करता हूं क्योंकि PhD में admission लेने के लिए आपके पास आपकी publication आपका research work वो सारा कुछ चाहिए आप thesis चाहिए वो master में हमारे पास होते नहीं है और दूसरा क्या है guide के साथ student की directly interactions रहती है और दो दो तीन तीन घंटे skype के उपर daily guide आपकी interview लेता है फिर जाकर PhD में admission मिलता है जितनी भी जो शेंगन country है चाहिए लाट्विया लथूनिया इस्टोनिया इनमें तो इसी ली मिल जाता है चाहिए यह मैं इनकी बात कुरें जो स्कंडेनेविन कंट्री स्वेंन फिलने डेन्मार्क क्योंकि इनमें हैं तो अगर आपने वहां पर admission लेना है आप की हैल्प कर सकती है तो अभी हमारे पास कौन कौन सी स्ट्रेंड क्राइटन कोई ऑगड़ी कर सकती हैं तो अब आप कर सकती है तो अग्री कल्चर में आपने वेस्ट ने अग्री कल्चर करनी है इसी तरीके से अगर आप बैटनरी में अपनी कोई डिगरी बैचलर जा मास्टर करनी है इंग्लिश में तो उसमें भी के लिए उसमें भी आपका मिल सकता है चैक में आपको मेडिकल से रिलेटर किसी भी प्रोग्राम में डेंटिस्ट्री है चाहे नर्सिंग में लेना है चाहे फार्मेसी में लेना है आपकी हेल्प कर सकती है चाहे बायो टेक्नॉलिजी में लेना है चाहे मेरीन अंजिनिरिंग में लेना है चाहे आपने अरोनेटिकल अंजिनिरिंग में लेना है उसमें हेल्प कर सकते हैं इवन आपने स्पोर्स मैनेजमेंट में अड्मिशन लेना है हेल्थ से रिलेटर किसी प्रोग्राम में एडिमिशन लेना तो क्राउन इमिशन आपकी हैं इवन बिजनस एक्राइब कर सकती है आप मुझे अपना टेस्ट बताइए तो कंट्री मैं सुझेस्ट करूंगा कि आपका केस हम कहां पर डालें और सबसे प्लस प्लाइब कि यहां की स्टड़ी इकनॉमिकल बहुत ही बड़िया है पॉलेंड से तो हंडर टाइम बड़िया कंट्री है यह पॉलेंड का अलग सेस्टम है मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था सबसे ब्यूटिफुल कंट्री मुझे यही लगी जब हम भी जाते थे मैं इन जो टाइम की बात करा हम भी घूमके आए MBS करने के लिए 10,000 है अगर आपने जनल स्टडिज के लिए जाना है वी टाइक है चाहे बी एसी इन बेटनरी है ऐसी इज में जाना है तो इनकी जो फीज है वो 6000 जूरो तक की है तीन यहार भी चार भी पांच जाए एंबेवेस की सिर्फ टेंथोजन जूरोगी है तो उसमें क्राउन इम्मिग्रिशन आपकी है अब या क्वेस्टन आता है कि वहां पर पार्ट टैम यौब की अविलिविल्टी पार्ट टैम कर सकता है यहां पर इंट्रेशन फूर्ट पा करता है एक जनरल इंटर्विव आती है यहां पर और दूसरा प्लस्पंट यह है कि यहां पर 80-90 परशंट जो अडमीशन है डॉक्मेंट के ऊपर ही आ जाता है विदावड यूनिवस्टी इंटर्विव यह प्लस कर सकती है क्योंकि क्रावन इमिग्रिशन को चेक जा बाकी शेंगन कंट्री में बहुत अच्छा एक्सप्रियंस है तो अभी लास्ली मेरी यही रिक्वेस्ट रहती है कि हमारे चैनल के उपर इस टाइप की इंफोमेटिव वीडियो बहुत सारी पढ़ी हुई है अगर उनको मेरी यही रिक्वेस्ट के अगर आपको जी मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक और शेयर करना नाम ले थेंक यू